स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। अभी मैं खड़ा हूँ बल्हा पंचायत के वार्ड नंबर ग्यारह नंबर वार्ड में। यहाँ की अपनी एक अलग समस्या है। भदवा टोला है, वहाँ पे इनकी लोगों की अपनी समस्या है और ये सब किसान लोग हैं। ये किसान हैं और किसान दो मानों में है। एक तो खेती से इनकी किसानी होती है, दूसरा ये पशुपालन करते हैं, भैंस पालते हैं, गाय पालते हैं और वही दूध से इनका जीवन यापन होता है। फसल के नाम पे इनको कुछ होता नहीं है। आपको मैं चाहूँगा कि जो मेरे पीछे आप देख रहे हैं और यहाँ से आप देखिए, यहाँ से सड़क ख़त्म हो जाती है। ये इधर इनका खेत है, ये सड़क जाती है। कई लोगों के घर आगे टोला है, कई लोगों का घर पानी में डूब चुका है। कारण ये है कि आगे जो बांध है, नदी का जो बांध है वो टूट गया है और उसके टूटने के कारण से उनके गांव में पानी घुसा, उनके टोला में पानी घुसा, उनकी फसलें बर्बाद हो गई। इन गुहार लगा रहे हैं, लेकिन इनकी सुनने वाला कौन है? आज सरकार में सुनता कौन है? गरीबों की आवाज़, किसानों की आवाज़ उठती तो ज़रूर है, लेकिन सुनी नहीं जाती। ये बड़ा ही दुर्भाग्य है इस देश का, इस राज्य का। तो मैं जहाँ पे खड़ा हूँ, यहाँ से सड़कें ख़त्म हो जाती हैं, या यूँ कहें कि सड़क तो है लेकिन नीचे है, पूरा चारों तरफ पानी ही पानी है। मैं चाहूँगा कि जाए इस पानी को भी दिखाया जाए। मेरे पीछे किसान है, यहाँ के जो ग्रामीण है उनसे हम बात करेंगे। दरअसल इनकी समस्या है क्या, ये क्यों इन्होंने फ़ोन करके मुझे बताया कि सर मैं बड़ी मुसीबत में हूँ, मेरी फसलें बर्बाद हो चुकी हैं, मेरा घर डूब चुका है, गुहार लगा रहा हूँ, न कोई मीडिया वाला आ रहा है, न कोई दिखाने वाला आ रहा है। हम गरीब लोग हैं, हम लोग गरीब की लोग, लोगों की आवाज़ आगे कैसे पहुँचेगी? तो Dainik Bharat और Hamara Bihar यहाँ पहुँचा ये देखने के लिए कि दरअसल इनकी समस्या क्या है, ये क्यों इतने परेशान थे, फ़ोन पे फ़ोन कर रहे थे। तो आइए ग्रामीण हैं, उनसे बात करते हैं।
हमारे गांव में समस्या है कि लगभग तीन चार महीना से हम लोग इस बाढ़ से जूझ रहे हैं।
जी।
हमारे गांव के अगल बगल में कुछ इधर भी देखिए, जैसे पीछे में घर है, तीन चार घर है इस यहाँ पर जो पानी में डूबा हुआ है।
हाँ, हाँ, हाँ।
और माननीय विधायक जी यहाँ पर ढलैया कर दिए, ललित यादव, उस ढलैया पर लोग विस्थापित होकर के अपना भैंस बांधे हुए, देखिए सामने भैंस सब है बांधा हुआ है।
क्या है विधायक जी? अच्छा जी, इधर इधर देखिए, हाँ हम उधर दिखाएंगे, आप इधर देखिए। हाँ जी।
उधर भी घर है जो पानी के सैलाब में डूबा हुआ है, वो चार महीना से शरण लिए हुए है यहाँ। और उस
अच्छा, मतलब कि उधर आप लोगों का घर डूब चुका है, आप जो यहाँ पे रोड खत्म हो जाती है, जो पक्की सड़क है, इस पे आप लोग शरण लिए हुए हैं परिवार के साथ।
जी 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 जी।
जी
तो वो हम लोग यहाँ पर विस्थापित होकर बैठे हुए हैं, लेकिन सरकार में मेरा कोई पहुँच नहीं है, मेरा सुन नहीं रहा है कोई।
पति और मर्सिडीज में घूमने वाला किसान, जैसा कि लोग कहते हैं, जिसके तन पे कपड़ा नहीं है, कोई गंजी में है तो कोई खुले बदन है। तो देख लीजिए भारत के अमीर किसान को। आइए इन किसान से भी बात करते हैं, पानी में डूबे हुए हैं और इनका कोई सुनने वाला नहीं है। होंगी हम तो कह रहे हैं कि शायद नेहरू को देखा था क्या? नेहरू को, इंदिरा गांधी को? देखिए, इन्होंने बड़ी सर वाजपेयी को भी देखा है, इंदिरा को भी देखा है और राजीव को भी देखा है, मनमोहन सिंह को भी देखा है और मोदी जी को भी देख रहे हैं। कैसा लग रहा है मोदी राज में आपको?
वो दिन दूसरा रहे ई दिन खराब।
इस दिन कैसा है?
ये दिन खराब है।
दिन खराब है, बहुत दिक्कत है।
हाँ बहुत दिक्कत। जैसा जंगल देगा सो उपाय नहीं है।
अच्छा
इतना तक।
देखिए, जब इस तरह की सम... आपका नाम क्या हुआ, आपकी उम्र कितनी होगी ये बता दीजिए।
उमर हमरा
अस्सी तो होगा।
हाँ लगभग।
चचा छिपा रहे का वो पीछे से बोले नब्बे।
जी नहीं।
तो देखिए, दरअसल जो इस तरह की जो समस्या आती है, इस तरह की जो आपदा आती है, इसमें मर्दों को का काम होता है कहीं से भी कमा करके कुछ करके ला करके औरतों को दे देना। ये सारी समस्या जो होती है, सबसे ज़्यादा अगर कोई झेलती है तो महिलाएं झेलती हैं। उनको बच्चों के लिए खाना, कपड़ा लत्ता, साफ सफाई, मतलब शौचालय, सारी समस्याएं उनकी होती है, साफ सफाई, इनको बहुत दिक्कत होती है। कि घर तो डूब गए और यहाँ पे आश्रय लिए हुए हैं उन लोगों ने जो कहा। यहाँ एक पीड़ित महिला है, ज़रा मैं सरकार को कहूँगा इनकी द, इनके दर्द को सुनेंगे और जा समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ के लोग कितनी मुसीबत में अपना जीवन यापन कर रहे हैं। जी आप बताइए क्या है?
सर हम सब हम समात है सर।
हाँ
हमको दो ठो लड़का छोटे छोटे लड़का है कमाने वाला नहीं है अखनो घर गिरा है वही घर में है।
हाँ ये कि आपके मुखिया जी जो हैं, कभी आपका हाल चाल पूछने आए?
जी नहीं कहियो नहीं कहियो नहीं
कहियो नहीं आए मुखिया जी, कहियो नहीं आए।
कहियो नहीं।
आप गई मुखिया के पास?
जी गिया हाँ मुदा कहा कि आपको कमाने वाला है कहाँ से देगा?
गए, क्या बोला मुखिया?
कहियो समय होगा तो भेटेगा कुछ भेटेगा कहिया भेटेगा?
समय होगा तो भेटेगा। लेकिन
अखनो घर नहीं है सर रहे के।
देखिए, बड़ी ये महिला जिसको रहने के लिए घर नहीं है, दो छोटे छोटे बच्चे जाए, इस बच्चे को भी दिखाया जाए।
चलिए सर घर देखने। यह बच्चा है।
ये दो छोटे छोटे बच्चे हैं, इन बच्चों को देखिए। और सबसे जब बाढ़ आती है, जब इस तरह का माहौल बनता है, बाढ़ का माहौल बनता है, पानी घुसता है, तो सबसे ज़्यादा सांप निकलता है। और आपने सुना होगा कि सांप काटने की घटनाएं बड़ी बढ़ जाती हैं और वो सांप बच्चों को काटता है। तो इस खुले छत, खुले आसमान के नीचे सड़क पे ये अपना गुजारा कर रही हैं, कोई देखने वाला नहीं, कोई पुरसाने हाल नहीं।